दोस्तों, आधुनिक युग में Online shopping एक आम बात है और आप में से कई लोग Online shopping भी कर लेते हैं। क्या दोस्तों पता है Online shopping के आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं और साथ ही साथ इससे आपको क्या-क्या नुकसान को झेलना पड़ सकता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। आखिर जो Online shopping होती है उसके कौन-कौन से advantage है और उसके साथ ही साथ इसके कौन-कौन से disadvantage है, इसके बारे में हम complete जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप इस वीडियो के माध्यम से Online shopping के बारे में complete जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यादव पांडे, स्वागत है मेरी YouTube channel target with knowledge onlineclasses में। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल के आइकन को भी दबाना मत भूलिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज के यहाँ वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके कौन-कौन से advantage है, उसके बाद हम जानेंगे इसके कौन-कौन से disadvantage हैं। तो चलिए हम सबसे पहले इसके advantage के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला advantage है दोस्तों, आप जब भी कोई Online shopping कर लेते हैं इससे आपको सुविधाजनक होती है। आप घर बैठे ही मोबाइल से या कंप्यूटर या लैपटॉप का यूज़ करते हुए आप Online shopping का फ़ायदा उठा सकते हैं और आप उस प्रोडक्ट को अपने घर तक मंगवा सकते हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा है दोस्तों सुविधाजनक। चलिए दोस्तों अब हम इसके सेकंड फ़ायदे के बारे में जानते हैं। दोस्तों इससे क्या होता है कि हमको कभी-कभी पुराने सामान की ज़रूरत नहीं होती पड़ती है, क्योंकि हमारे पास इतना बजट नहीं होता कि हम कोई भी न्यू सामान या न्यू प्रोडक्ट खरीद सके। अधिकतर आप लोगों ने देखा होगा कि इलेक्ट्रॉनिक वस्तु में हम पुराना सामान खरीदना पसंद कर लेते हैं। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि कई लोग उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते करते थक चुके होते हैं, उस कंडीशन में उस प्रोडक्ट को ऑनलाइन बेच देते हैं, जिसका यूज़ करते हुए हम उस प्रोडक्ट को Online shopping कर लेते हैं, जो कि हमको फ्लिपकार्ट, अमेजन में बड़े आसानी से मिल सकता है। तो दोस्तों इससे हमारा जो बजट है वो ठीक-ठाक बने रहती है और साथ ही साथ हमको वो जो प्रोडक्ट चाहते हैं वो हमको आसानी से मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों ये तो हो गई सेकंड advantage के बारे में बात। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट advantage क्या है। दोस्तों आजकल देखे होंगे बाजार में या जो मार्केट चल रही है उसमें प्रतिस्पर्धा बहुत होती है, उसमें जो कंपटीशन होता है वो बहुत होती है। उससे क्या होता है, कंपटीशन होने से जो प्रोडक्ट है उसका रेट डाउन हो जाता है, जिससे आपको बेनिफिट मिल सकता है। दोस्तों अगर आपको आ, उस प्रोडक्ट का जो रेट डाउन होगा तो स्वाभाविक बात है कि आपको उस प्रोडक्ट का जो रियल रेट है, जो असली रेट है, उससे आपको उस प्रोडक्ट के रेट से आपको वह सामान कम बजट में या कम रेट में मिल सकती है। तो ये भी आप लोगों को Online shopping में देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट advantage के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिसको हम खरीदना तो चाहते हैं और हम बहुत सारे मार्केट में ढूंढ भी लेते हैं, बट हमारी जो पसंद की प्रोडक्ट होती है वो हमको नहीं मिल पाती। इस कंडीशन में हम क्या हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं दोस्तों उस प्रोडक्ट को घर बैठे मंगवाना, वो भी बिना किसी दूसरे जगह जाए या बिना कोई प्रॉब्लम के, तो आप उसे बड़े आसानी से Online shopping के द्वारा उस प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं, आप उसे घर बैठे मंगवा सकते हैं। तो ये तो था दोस्तों कुछ इसके एडवांटेज के बारे में, जिसका हमको Online shopping करते हैं तो हमको उसका बेनिफिट मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसके एडवांटेज के साथ साथ अब हम इसके disadvantage के बारे में भी बात कर लेते हैं। आखिर हम एक्चुअल में जो Online shopping कर लेते हैं इससे हमको कौन कौन से disadvantage हो सकती है, इससे हमको कौन कौन से प्रॉब्लम का फेस करना पड़ सकता है। तो चलिए हम इसके disadvantage के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले disadvantage है दोस्तों, इससे हमको जो भी अपना सामान है, हम जिस भी प्रोडक्ट को मंगवा लेते हैं उसको हम देख सकते हैं, ओनली देख सकते हैं, उसे छू नहीं सकते हैं। इससे क्या हो जाता है, आपको कभी-कभी नकली सामान भी मिल सकता है। आपको जिस प्रकार का आपको फ़ोटो देखने को मिलता है उस प्रकार का प्रोडक्ट हम तक नहीं पहुंच पाता। तो इससे आपको disadvantage हो सकती है, इससे आपको नुकसान हो सकती है। ये तो हो गई पहली नुकसान के बारे में दोस्तों। चलिए दोस्तों अब हम नेक्स्ट नुकसान के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों कई बार हम लोग Online shopping कर लेते हैं तो इससे क्या होता है, हमको आ, अपने जो भी बैंक अकाउंट होता है या बैंक का डिटेल होता है या आपके पास जो भी एटीएम कार्ड होता है उसका डिटेल मांगा जाता है। दोस्तों इससे क्या होता है, कभी-कभी वो जो डिटेल होती है वो गलत लोगों के हाथ में या गलत लोगों के पास पहुंच जाती है, जिससे आपको भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये हो गई इसके disadvantage के बारे में बात। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट disadvantage के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा शिपिंग चार्ज लगता है। दोस्तों आप लोगों ने प्रोडक्ट मंगवाया होगा, आप लोगों ने प्रोडक्ट ऑनलाइन प्रोडक्ट परचेस किया होगा, तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि प्रोडक्ट का जो शिपिंग चार्ज होता है वो आपको देना पड़ता है। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, अगर हम आ, कोई प्रोडक्ट मंगवा लेते हैं, इससे क्या होता है, आपको उस प्रोडक्ट से ज़्यादा शिपिंग चार्ज भी देना पड़ सकता है, इससे आपको नुकसान है। तो ये कुछ disadvantage है जिससे हमको शिपिंग चार्ज में disadvantage या नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट disadvantage के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर हम Online shopping कर लेते हैं तो जो छोटे दुकानदार होते हैं दोस्तों उनको भारी नुकसान होता है, क्योंकि हम वहाँ प्रोडक्ट ऑनलाइन मंगवा रहे हैं, घर बैठे मंगवा रहे हैं, हम उसके दुकान तक नहीं जा पा रहे हैं। तो इससे क्या हो जाता है, उनका जो छोटा दुकानदार होता है उसको भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। नेक्स्ट disadvantage है दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि हम जो भी प्रोडक्ट मंगवा लेते हैं ऑनलाइन, जो भी प्रोडक्ट मंगवा लेते हैं उसमें क्या होता है कि हमको समय पर या जो टाइम पर हम प्रोडक्ट चाहते हैं वो हमको नहीं मिल पाता है, जिससे आपको जो समय होती है वो लॉस हो सकती है या आपको समय पर वहाँ प्रोडक्ट नहीं मिल सकती। तो ये कुछ एडवांटेज एंड disadvantage है Online shopping के। दोस्तों अब आप लोगों को समझ में आ गया है कि आपको Online shopping करना चाहिए या नहीं? अगर आप लोग करना चाहते हैं तो क्यों करना चाहते हैं, या नहीं चाहते तो क्यों नहीं करना चाहते हैं? प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, वीडियो को फ्रेंड सर्कल के अंदर शेयर कर दे। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल बस इतना ही, कल फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।